चार दिवसिय गनेश मेला का खेल मंत्री ने किया उद्घाटन बखरी बेगू सराय सम्वाग दाता बखरी का इतिहास बेगू सराय जिला के लिए काफी अहम रहा है यहां की धार्मिक सांस्कृतिक छवी के साथ सामाजिक प्रिष्ठ भूमी व्यापक और सयोजने योग्य है तंत्र साधेका व बखरी की एतिहासिक पौरानेक गाथा की नाई का बहुरा मामा की धर्ती अपने आप में बहुत कुछ संजुए रखा है उनकी तंत्र विध्या व साधना की कहानी हम लोग बच्पन से ही सुनते आये है आज सौभग्यवश इस धर्ती पर आने का मौका बाबा गरीबनाथ की कृपा से गनेश मेला कमिटी के द्वारा मिला है उक्त बाते बिहार सरकार के खेल मंत्री सुरेंद्र महताने मुख्य बाजार स्थित बाबा गरीबनात मंदिर द्वारा आयोजित भव्य गनेश मेला का दीप प्रजवलित वफीता काटकर विधिवत उध्ध घटन के बाद आयोजित कार्यक्रम के दोरान कही स्थानिय विधायक सूर्यकांथ पास्वान ने कहा कि हमारी बखरी खेल के साथ साथ बहुमुखी प्रतिभा से धनी है मगर संसाधन के अभाव में यहां कि युवा अपनी मंजलते नहीं कर पाते हैं अगर खेल स्टेडियम का निर्मान हो जाए तो वह दिन दूर नहीं होगा जब बखरी की खेल प्रतिभार आश्ट्रिय वह अंतराश्ट्रियस्तर पर पर परचम लहर आएगा कमिटी के सच्चिव सुरेंद्र केशरी ने कहा कि बाबा गरीबनात मंदिर का इतिहास बहुत पुराना है बीते तीन वर्ष पूर्व कमिटी गठन के बाद युधस्तर पर कमिटी के सदस्यों के सहयोग से आज बाबा गरीबनात मंदिर जिले के सबसे उचे शिखर मंदिर होने का गौरव प्राप्त किया है मेला संयूजक दिलीप केशरी ने कहा कि बाबा गरीबनात मंदिर पर्यावरन वह मंदिरों से घिरा अध्भुत संगम वाला मंदिर है यहां सभी देवी देवताओं की पूजा अर्चना एक ही छत के नीचे एक साथ किया जाता है इस दोरान मेला कमिटी सदस्यों द्वारा आगंतुकों को अंगवस्त्र वमाला पहना कर स्वागत किया गया इसके बाद बखरी के नामचीन डान्स ग्रुप द्वारा देवा श्री गनेशा, गनपती बापा मोरिया, बंबंबोले, रक्त चरित्र, जैमा काली, बंभुले, ननीसी गुडिया के भक्तिमयन रित्य ने हजारों दर्शकों का खूब मनोरंजन किया मंच संचालन पंकज केशरी ने किया संचीत साह, कुंदन पंडित, मनोज साहु, रविंद्र सहनी, रामचंद्र सहनी, श्रवन बजाज, अमित पोद्दार समेत सेकडों लोग मौजूद थे